Hello everyone, welcome to Brahmi Academy. आज से हम एक सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, Lucent Revision सीरीज, जिसमें Lucent के जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, वो सब हम रिवाइज करेंगे, याद करेंगे। आपको भी पता है कि हर एक एग्जाम के लिए अगर हम Lucent का वेटेज देखें तो कम से कम 50%, चाहे वो किसी वन डे एग्जाम्स में हो, चाहे आपके mppsc के प्रीलिम्स में हो, यहाँ से 50% वेटेज जरूर लेकर रखता है। अगर आप Lucent एक बार अच्छे से याद कर लेते हैं, अच्छे से रिवाइज कर लेते हैं, तो आपको बहुत फायदा मिलता है। आपका कभी भी कोई भी एग्जाम नहीं रुकता है, वन डे एग्जाम हो या कभी भी आपका प्रीलिम्स एग्जाम नहीं रुकता है। लेकिन एक इसमें बच्चों को क्या प्रॉब्लम आती है कि Lucent में एक साथ बहुत सारे फैक्ट दिए हुए होते हैं और वो पढ़ने में, याद करने में काफी ज्यादा दिक्कत होती है, इतने सारे फैक्ट याद करना, है ना। तो हम बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से पूरी की पूरी Lucent जो है रिवाइज करेंगे, याद भी करते चलेंगे अपने तरीके से, ठीक है। सबसे पहले क्योंकि शुरुआत कहाँ से होती है, इतिहास से होती है, History से होती है, तो इसलिए हम सबसे शुरू में किसको रिवाइज करेंगे, हम History को ही शुरू करेंगे। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, History, इतिहास। आप जब Lucent ओपन करेंगे तो Lucent में आपको दिखेगा कि सबसे पहले आपको कुछ मतलब बुक्स के बारे में दिया हुआ है, जैसे वेदों के बारे में दिया है, पुराणों के बारे में दिया है। उसके बाद आपकी जो और अन्य बुक्स हैं जैसे अर्थशास्त्र वगैरह है, राजतरंगिणी वगैरह है, उनके बारे में दिया है। फिर आप देखेंगे थोड़े बहुत अभिलेख दिए हुए हैं। उसके बाद आपका इतिहास शुरू होता है कि इतिहास में प्रागैतिहासिक काल आता है, आद्य ऐतिहासिक काल आता है। तो ये शुरुआती दौर में बहुत सारे बच्चे समझ नहीं पाते कि थोड़ा सा ऋग्वेद शुरू में दिया हुआ है, ऋग्वेद या वेदों के बारे में, उसके बाद एक दो पेज बाद फिर वेदों के बारे में दिया हुआ है, तो ये चक्कर क्या है, ये चल क्या रहा है। तो मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि ये चल क्या रहा होता है। हम इतिहास के बारे में कैसे जानते हैं? अगर हमें History पढ़नी हो तो ऐसा कोई आदमी तो है नहीं कि पिछले 2000 साल से वो चला आ रहा है तो वो बता दे कि भाई ऐसा हुआ, पहले ये राजा आया, उसके बाद उसका पुत्र आया, इसने राज किया, फिर दूसरे ने हमला किया। ऐसा तो है नहीं कोई, है ना। आपको भी पता है कि मैक्सिमम 100 साल तक जी लें इतना ही बहुत है। तो हमें कैसे पता चलेगा इतिहास के बारे में? तो हमारे पास दो ही तरीके होते हैं इतिहास को जानने के लिए। एक आपका तरीका होता है कि हमारे पास जो साहित्यिक, साहित्यिक जो हो गए आपके साहित्यिक स्रोत हो गए, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं सोर्सेस कि दो टाइप के सोर्स होते हैं, सोर्सेस होता है हमारे पास, दो टाइप के स्रोत होते हैं। कौन कौन से? एक होता है आपका साहित्यिक स्रोत, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं लिटरेरी सोर्सेस, मतलब कुछ लिखा हुआ अगर हमें मिल जाए, जैसे वेदों में लिखा हुआ मिलता है, पुराणों में मिलता है, बौद्ध धर्म की, जैन धर्म की बहुत सारी पुस्तकें हैं उनमें मिलता है। उसके अलावा बहुत सारे दूसरे लेखक हैं, कालिदास जी हैं, कौटिल्य हैं, बहुत सारे लोग अपनी अपनी बुक्स लिख कर गए हैं। तो उन बुक्स में भी हमें बहुत सारी चीजें पता चलती हैं, उससे हम अनुमान लगाते हैं कि इतिहास ये रहा होगा, वो रहा होगा, ऐसी चीजें रही होंगी, ऐसा राजा रहा होगा, ठीक है। दूसरा क्या तरीका होता है, दूसरा तरीका होता है आपका पुरातात्विक स्रोत, पुरातात्विक जिसको हम बोलते हैं इंग्लिश में आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस। मतलब या तो हमारे पास क्या हो, साहित्यिक स्रोत हो, हमारे पास कुछ लिखा हुआ मिल जाए, या दूसरा ऐसा हो कि अगर हम कभी खुदाई करते हैं या कोई हम मंदिर देखते हैं, कोई महल देखते हैं, उससे हम पता लगा लें कि उस टाइम पे लोग कैसे रहे होंगे, उनकी संस्कृति कैसे रही होगी, कैसे वो आर्थिक व्यवस्था जो इसको इकोनॉमिक सिस्टम है वहाँ का कैसा रहा होगा। सिक्के मिलते हैं खुदाई करने के बाद तो हमें पता चलता है सिक्के का जो मटेरियल है उससे पता चलता है कि लोगों को उसके बारे में पता रहा होगा, मार्केट में उसकी डिमांड रही होगी, बहुत सारी चीजें पता चलती है। इसलिए आप देखेंगे Lucent में हमें सबसे पहले क्या मिलता है, हमें मिलता है साहित्यिक स्रोत। साहित्यिक स्रोत मतलब पहले आपको बुक्स के बारे में मिलेगा, उसके बाद जब ये खत्म होगा तो आपको अभिलेख वगैरह मिलेंगे। अभिलेख मिलेंगे, एक दो लाइन आपको सिक्कों से रिलेटेड मिलेगी कि रोमन जो साम्राज्य था उसके सिक्के हमारे यहाँ मिले हैं। तो ये आपका किसका पोर्शन हो जाता है, अभिलेख, सिक्के, मंदिर वगैरह, ये पुरातात्विक स्रोत जिसको आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस बोलते हैं उससे संबंधित है। जब हम देखते हैं साहित्यिक स्रोत के बारे में, लिटरेरी सोर्स के बारे में देखते हैं, तो ये भी आपके दो भागों में डिवाइड हो जाता है। एक आपका डिवाइड होता है धार्मिक स्रोत में, धार्मिक रिलीजियस जितने भी हमारे पास बुक्स वगैरह हैं, लिटरेरी सोर्सेस हैं वो, तो ये हो गया आपका धार्मिक रिलीजियस। दूसरा जो है उसको आप कर कह सकते हैं गैर धार्मिक, गैर धार्मिक कह लीजिए, या फिर एक और इसमें नाम मिलेगा आपको कि यहाँ पे धर्म निरपेक्ष, मतलब धर्म से रिलेटेड नहीं है, या एक और नाम मिलता है वो मिलता है धर्मेतर, ठीक है, धर्मेतर। मतलब यहाँ पे आप एक मानिए कि एक रिलीजियस सोर्सेज हैं जो हमारे पास रिटर्न सोर्सेज हैं, एक रिलीजियस हैं धर्म से रिलेटेड है, एक नॉन रिलीजियस है। तो इंग्लिश में तो सिंपल सिंपल हो गया रिलीजियस नॉन रिलीजियस, हिंदी में चाहे आप उसको गैर धार्मिक कहिए या धर्मनिरपेक्ष कहिए या धर्मेतर कहिए, ठीक है। पुरातात्विक स्रोत में आप देखेंगे तो पुरातात्विक स्रोत में बहुत सारी चीजें हमें मिलती है, लेकिन Lucent में आप देखेंगे कि कुछ आपको सिक्कों के एग्जाम्पल मिलते हैं, यहाँ पे आपको सिक्के के एग्जाम्पल दिया हुआ है। उसके अलावा जैसे आपके अभिलेख जो है वहीं पे आपको हाथी गुम्फा अभिलेख हो गया, अभिलेख के बारे में एक डायग्राम बना हुआ है, उसमें एक बॉक्स है, वहां पे अभिलेख के बारे में दिया हुआ है। तो पुरातात्विक मतलब आर्कियोलॉजिकल ऐसे हो गए जो आपके पुरानी चीजें हमें बनी बनाई मिली हैं, महल हो गया, किले हो गए, मृदभांड मिट्टी के बर्तन हो गए, तो यहाँ पे ये सारी चीजें आएंगी, महल हो गया, किले हो गए, मॉन्यूमेंट्स जितने भी हैं वो आएंगे, अभिलेख मतलब आपके इंस्क्रिप्शन हो गए। तो आप देखेंगे सबसे पहले धार्मिक स्रोत से चालू करता है Lucent में, तो हमें थोड़ा वेदों के बारे में बताता है, पुराण के बारे में बताता है। उसके बाद आपके गैर धार्मिक आते हैं, जैसे वहां पे आपको राजतरंगिणी मिलेगी, आपको कौटिल्य की बुक मिलेगी। फिर आप देखेंगे यहाँ पे ये भी डिवाइडेड है, अगर हम देखें ये आगे कैसे डिवाइडेड है, तो जो आपका गैर धार्मिक है, गैर धार्मिक में भी हम कैसे डिवाइड कर सकते हैं कि यहाँ पे कुछ देशी हो जो कि इंडियन हो, है ना, इंडियन जो आपके राइटर थे या जो दरबारी कवि होते थे उन्होंने लिखा हो, जैसे हम कालिदास की बात करें, है ना, वो इंडियन थे। इसके अलावा आपको कुछ विदेशी सोर्सेस भी मिलेंगे, विदेशी जैसे फाह्यान आ रहा है, वेनसांग आ रहा है, अरब के कुछ आपके ट्रेवलर आ रहे हैं, ठीक है, अलबरूनी आए थे, ये सब आपके विदेशी सोर्सेस हो जाएंगे। तो यहाँ पे फिर आपके जो धर्मनिरपेक्ष वाले भी हैं वो भी दो भागों में डिवाइडेड हैं, वो भी आपको मिलेगा एक जगह पे बड़े अच्छे से डब्बे में पूरा बना हुआ कि मेघस्थनीज ने कौन सी बुक लिखी है और उसके अलावा जो विदेशी यात्री थे जितने, उन्होंने कौन कौन सी बुक लिखी है। तो शुरुआती के एक दो पन्ने जो आपको समझ नहीं आते हैं Lucent में, वो एक्चुअल में ये बताने की कोशिश कर रहा है कि कैसे आपके जो इतिहास जानने के दो तरीके होते हैं, या तो हमारे पास साहित्यिक स्रोत हो, कोई लिटरेरी सोर्स हो, लिखा हुआ हो, लिखित साक्ष्य हो, या खुदाई करने पे कुछ मिला हो तो आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस हो, पुरातात्विक स्रोत, ठीक है। इसमें भी सबसे पहले आता है धार्मिक, तो आप देखेंगे कि वेदों के बारे में शुरुआती दौर में Lucent में आपको मिलेगा, वेद, पुराण, फिर बौद्ध और जैन धर्म से रिलेटेड कुछ जो पुस्तकें हैं उनसे रिलेटेड। फिर आपको गैर धार्मिक जो पुस्तकें हैं, अर्थशास्त्र हो गई, राजतरंगिणी हो गई, मेघस्थनीज की हो गई, इंडिका, इन सब के बारे में मिलता है। तो ये आपके शुरुआती दौर का I think आपको समझ में ये आ गया होगा। आप चाहें तो ये चीज कहीं पे आप लिख भी लें, जिससे आप जब शुरुआत करें Lucent पढ़ने की तो आपको समझ में आए कि शुरू में वेदों के बारे में क्यों लिखा है, फिर दो पन्ने बाद फिर हम वेदों के बारे में पढ़ते हैं, ऋग्वेद अथर्ववेद के बारे में, है ना, तो ये आप रिलेट कर पाए। फिर बात आती है यहाँ पे कि जैसे सबसे पहला जो है, अब हमने बात कर ही ली कि हम क्या चालू करने वाले हैं, धार्मिक जितने भी स्रोत हैं वो चालू करने वाले हैं, है ना। यहाँ पे क्या हो गया, ये आपका लिटरेरी सोर्स, धार्मिक। तो हम यहाँ पे रिलीजियस जितने भी हैं, रिलीजियस स्रोत की बात करते हैं, रिलीजियस एविडेंसेस की बात करते हैं। अब यहाँ पे रिलीजियस सोर्सेस जितने भी हैं, तो सबसे पहला Lucent में क्या दिया हुआ है, सबसे पहला दिया हुआ है आपका ऋग्वेद, ठीक है। सबसे पहले क्या दिया हुआ है, ऋग्वेद दिया हुआ है। अब ऋग्वेद से संबंधित जितने भी फैक्ट हैं हम उनको एक साथ लेके चलेंगे, जहां पे हमें जरूरत पड़ेगी कि हमें चारों वेदों को कंपेयर करके लिखना है, हम उसको साथ में कंपेयर करके लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ऋग्वेद में आप सबसे पहले तो पढ़ेंगे कि इसका पाठ करने वाला क्या कहलाता है, होत्री कहलाता है, ठीक है, होत्री कहलाता है। अब एक चीज याद रखिएगा, जो आपका होत्री है वो कहीं-कहीं आपको होता भी मिलेगा, एच ओ टी ए, होता, है ना, ऐसे होता मिलेगा। तो अब यहाँ पे आप क्या करेंगे, जितने भी वेद हैं, जैसे हमने बात की यजुर्वेद की, यजुर्वेद, इसका पाठ करने वाला क्या कहलाता है, इसका पाठ करने वाला कहलाता है अध्वर्यु, ठीक है। फिर आता है आपका सामवेद, सामवेद। सामवेद का पाठ करने वाला क्या कहलाता है? उद्गात्री, या यहाँ पे आपको मिलेगा उद्गाता। ठीक है, ये दोनों वर्ड मिल सकते हैं। या फिर इसके अलावा आपका आता है अथर्व वेद। अथर्ववेद का आपको वहां पे लिखा नहीं मिलता है, इसका कहलाता है आपका ब्रह्मा। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ऋग्वेद का हो गया होत्री या होता, ठीक है, आयुर आपका यजुर्वेद का हो गया अध्वर्यु, सामवेद का हो गया आपके उद्गाता। इसमें से दो हैं जो थोड़ा कठिन लग सकते हैं याद करने में या कंफ्यूज कर सकते हैं, अध्वर्यु और उद्गाता। ठीक है, ये आपको लग रहा है कि ये दोनों कंफ्यूज कर सकते हैं थोड़ा सा, तो यहाँ पे आप कैसे याद कर सकते हैं? देखिए उद्रात्रि को आप याद मत करिए, आप किसको याद करिए? आप करिए उद्गाता को। उद्गाता याद करना क्यों आसान है? क्योंकि सामवेद आपका किससे रिलेटेड है? संगीत से रिलेटेड है, और संगीत में ही आपका क्या आएगा? गाता। गाने वाला गाता होगा तो संगीत ही गाएगा, तो उद्गाता में वर्ड छुपा हुआ है गाता, वहां से आपको पता चल जाएगा कि ये रिलेटेड है सामवेद से। और यहाँ पे ये उ जो है, इससे आप लगा सकते हैं अंदाजा कि उ जो है उसी से रिलेटेड कुछ इसका दूसरा नाम भी होगा, तो वही स्टार्टिंग में उ ही है, तो उद्रात्रि आप उससे भी रिलेट कर सकते हैं। आपको याद क्या करना है? सामवेद का हो गया गाने वाला कुछ है तो उद्गाता हो गया। ऋग्वेद, ऋग्वेद का हम क्या बनाएंगे? याद रखिएगा, ऋग्वेद का हम बनाएंगे ऋषि। ऋषि नाम का एक लड़का है, हम कहीं पे भी रिलेट करेंगे तो हम यही रिलेट करेंगे, ऋषि नाम का लड़का है। अब ऋषि को क्या है, ऋषि को हमने रिलेट करना है होता से। तो ऐसे आपने मूवी का नाम तो सुना ही होगा, कुछ कुछ होता है अंजलि तुम नहीं समझोगी, सेम वही कुछ कुछ होता है, किसे होता है? ऋषि को। कोई नहीं समझेगा लेकिन ऋषि को कुछ कुछ होता है। तो जो होता वर्ड है वो किससे रिलेटेड हो गया? अपने ऋषि से। बचता है आपका जैसे यजुर्वेद। यजुर्वेद में आप देखेंगे कि यहाँ पे भी आधा रा आ रहा है यजुर्वेद में, और इसमें आप देखेंगे अध्वर्यु में भी आधा रा आ रहा है। तो अब उससे भी रिलेट कर सकते हैं कि यार यजुर्वेद का और जो आपका अध्वर्यु है या उसका पाठ करने वाला थोड़ा कठिन है, दोनों में आधा आधा रा आता है, तो उससे आप रिलेट कर ले जाएंगे। और आपको इनमें से याद रखिएगा चार ऑप्शन आपको मिलेंगे, चार ऑप्शन मिलेंगे तो आपको पूरा का पूरा वर्ड याद करने की जरूरत नहीं पड़ती है। चार ऑप्शन में यही अच्छा होता है कि अगर आपको शुरू के दो वर्ड याद हैं या लास्ट के दो वर्ड याद हैं तो भी आप चार ऑप्शन में से सही आंसर टिक कर ले जाएंगे। इसलिए आपको रिलेट करना है, है ना, स्मार्ट वर्क करना है। याद रखिएगा यहाँ पे हम फोकस करेंगे किस पे, स्मार्ट वर्क की। स्मार्ट वर्क कैसे करना है कि आपको प्रीलिम्स के लिए पढ़ना है या वनडे एग्जाम्स के लिए पढ़ना है तो आपको पूरा का पूरा याद करने की जरूरत नहीं है। या आप शुरू का याद करिए या लास्ट का याद करिए। जब आप चार ऑप्शन देखेंगे, अब देखिए आप खुद सोचिए, अथर्व का हमने बना दिया ब्रह्मा जी से कि अथर्व जो है ब्रह्मा जी की पूजा बहुत करता है। अब आपको मैंने बताया यजुर्वेद में क्योंकि आधा रहा है तो इसका भी कुछ मिलता जुआ मिलता जुलता आपको मिलेगा, तो वो हो गया आपका अध्वर्यु। उसके बाद सामवेद, क्योंकि वो साम किससे रिलेटेड है, संगीत से, तो उसको गाने वाला होगा तो उद्गाता। ऋषि को कुछ कुछ होता है तो ये हो गया आपका होता।
अथर्व जो है, अथर्व नाम का हम क्या लेकर चल रहे हैं, एक लड़का लेके चल रहे हैं, तो अथर्व जो है ब्रह्मा जी की पूजा करते हैं, ठीक है। जो जितनी चीजें हम एक लेक्चर में डिस्कस करेंगे, दूसरे लेक्चर में हम वो रिवीजन भी कर लेंगे, जिससे आपको हर एक चीज याद रहे। और जिसको भी मतलब ऐसा लगता है कि हमें ट्रिक बनाने की जरूरत नहीं है, हमें सिर्फ क्या करना है, रिवाइज करना है, पढ़ना है, तो आप थोड़ा स्किप कर दें, क्योंकि कुछ बच्चों को ट्रिक समझ में आती है, ज़्यादा अच्छे से रिलेट कर पाते हैं, कुछ बच्चों को वो सही नहीं लगता है, तो आप अपने कन्वीनियंस के हिसाब से आगे बढ़ सकते हैं, पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो आपको ये चारों चीजें एक साथ मिल गई। एक साथ मैंने इसलिए भी बताया जिससे आपको कंफ्यूजन नहीं हो। ऋषि को कुछ कुछ होता है, अथर्व ब्रह्मा जी को मानता है, यजुर्वेद का हो गया अध्वर्यु, और आपके, उसका सामवेद का हो गया उद्गाता, क्योंकि गाने से रिलेटेड है, ठीक है। ये हो गया आपका। फिर हम बात करते हैं किसकी, अब ऋषि ऋग्वेद की बात करते हैं, तो हम यहाँ पे ऋषि की बात करेंगे। ऋग्वेद, ऋग्वेद में आपको क्या क्या याद रखना है। सबसे पहले तो आपको याद रखना है मंडलों के बारे में कि इसमें टोटल कितने मंडल होते हैं, ठीक है। तो मंडल कितने होते हैं, तो ये हो गया आपके दस मंडल होते हैं। मंडल मतलब अध्याय टाइप का आप मान सकते हैं। तो दस मंडल होते हैं, तो ऋषि जो है जो बुक पढ़ता है उसके दस अध्याय हैं टोटल, ठीक है। और फिर यहाँ पे आपको मिलेगा कि दस सौ अट्ठाईस क्या है, इसके सूक्त हैं। ऋचाएं याद करने की जरूरत है नहीं, क्योंकि इसे एग्जाम में पूछा नहीं जाता है। दस सौ अट्ठाईस सूक्त आप याद जरूर करिएगा। तो यहाँ पे आपको दस है, तो दसवीं तक या तो ऐसे रिलेट कर सकते हैं कि ऋषि दसवीं तक पढ़ता है और 28 साल का हो गया, लेकिन उसने और आगे एजुकेशन प्राप्त नहीं की। दस सौ अट्ठाईस, दस दस अट्ठाईस याद रखिएगा, दस तो हमने सेम टू सेम ले लिया और उसमें अट्ठाईस जोड़ दिया, ठीक है। और ये सब हम कहाँ पढ़ रहे हैं, ऋषि से रिलेटेड, ऋग्वेद से रिलेटेड पढ़ रहे हैं। फिर हमें कुछ मंडल पढ़ने होते हैं, जैसे कि आपका आता है तीसरा मंडल, ठीक है, तीसरा मंडल। तो तीसरा मंडल किससे रिलेटेड है, और ये सब आपको शुरू में ही पहले पेज में ही लूसेंट में मिल जाएगा। तीसरा मंडल आपका रिलेटेड है गायत्री मंत्र से, ठीक है, गायत्री मंत्र से। गायत्री मंत्र है किससे संबंधित, तो ये है सावित्री देवता से। और ये सावित्री देवता जो है वो किससे रिलेटेड है, तो ये है सूर्य भगवान से रिलेटेड, ठीक है। और ये लिखा किसने है, क्योंकि ये भी आपका वहां पे पूरी लाइन में मिल जाएगा कि ये लिखा किसने है, तो ये विश्वामित्र जी ने लिखा है, ठीक है। तो आपको मैं पूरी लाइन में जो जो मेन मेन फैक्ट याद करने होंगे, इंपॉर्टेंट फैक्ट याद करने होंगे, वही आपको बताऊंगी कि बस आपको इतना याद करना है। तीसरा मंडल विश्वामित्र गायत्री मंत्र, वो रिलेटेड है किससे, सावित्री देवता या सूर्य भगवान से। अब यहाँ पे आपको याद रखना है, याद कैसे कर सकते हैं, है ना। एक बार मैं बता दूं रिलेट करने के लिए, तीन को आप कर सकते हैं कि हमें गायत्री माता का जो मंत्र है, माता वैसे हम बोलते हैं, लेकिन गायत्री मंत्र जो है, गायत्री मंत्र हमें तीन बार पढ़ना है। तो यहाँ पे याद रखिएगा कि गायत्री मंत्र हमें पढ़ना कितनी बार है, वो पढ़ना है तीन बार।
और तीन बार कैसे पढ़ना है? पूरे विश्वास के साथ पढ़ना है। तो ये हो गया आपका विश्वामित्र से रिलेटेड। तो आप ऐसे रिलेट भी कर सकते हैं, गायत्री मंत्र आप तीन बार पढ़िए, विश्वास के साथ पढ़िए तो सब अच्छा हो जाएगा। तो तीसरे मंडल में हो गया आपका गायत्री मंत्र जो कि विश्वामित्र जी ने लिखा है, ठीक है। उसके बाद आता है आपका सातवां मंडल, ठीक है, सेवेंथ मंडल। ये थोड़ा इंग्लिश हिंदी के चक्कर में सातवां मंडल आपको अब करना है, ठीक है। दूसरा हो गया आपका सातवां मंडल। सातवें मंडल में आपको क्या मिलता है? सातवें मंडल में आपको ये मेन मेन मंडल हैं जो आपको याद रखने हैं। अगर हम mppsc प्रीलिम्स की बात करें, याद रखिएगा जब हम mppsc प्रीलिम्स की बात करेंगे तो वहां पे, ठीक है, mppsc प्रीलिम्स की बात करेंगे तो वहां पे आपको पता है कि एक संकल्पना और विचार वाला जो पोर्शन है, संकल्पना और विचार, ये टॉपिक नया ऐड हो गया है आपके यूनिट वन में। तो ये याद रखिएगा कि इसमें आपको डिटेलिंग पढ़नी है काफी ज्यादा, जितने भी पॉइंट दिए हुए हैं वो हम नहीं कर रहे हैं। हमारा मेन मुद्दा यहाँ पे Lucent है, तो Lucent में जितनी इंफॉर्मेशन है हम वो कवर करते हुए चलेंगे, थोड़ी बहुत ही एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन लेंगे। अब बात आती है यहाँ पे किसकी, ये हटा देते हैं। यहाँ पे बात आती है कि सेवेंथ जो मंडल है आपका उसमें क्या दिया हुआ है, तो इसमें दिया हुआ है दस राग युद्ध के बारे में, दस राग युद्ध। अब इस युद्ध, इस युद्ध से संबंधित आपको कौन-कौन से फैक्ट याद रखने हैं। पहली बात ये कि ये सुदास और किसके किसके बीच हुआ था, दस जन के बीच हुआ था, ठीक है, दस जन या दस राजाओं के बीच हुआ था। वैसे भी यहाँ पे वर्ड लिखा ही हुआ है दस राज्य, दस राजाओं के बीच, तो दस राजा और सुदास के बीच हुआ था। दूसरा फैक्ट याद रखना है कि ये परुष्णी नदी के किनारे हुआ था। परुष्णी, पुरुषणी जो भी कहिए आप, जो कि क्या कहलाती है, रावी नदी, आज की रावी नदी, तो परुष्णी नदी के किनारे हुआ था। सुदास की साइड से जो है कौन थे, वशिष्ठ थे। वैसे ये क्वेश्चन आता नहीं है तो याद करने की जरूरत है नहीं। उधर साइड से विश्वामित्र थे। मेन चीज आपको क्या याद रखनी है, सातवें मंडल में, यहाँ ये हो गया आपका सातवां मंडल, दसराग युद्ध, सुदास और दस जन के बीच युद्ध हुआ था जिसमें सुदास जीतते हैं। ये भी याद रखिएगा कि इसमें सुदास जीत जाते हैं, सुदास की होती है जीत, ठीक है। हुआ कहाँ पे था, तो रावी नदी के किनारे, जो कि परुषणी लिखा हुआ हमें मिलता है। अब यहाँ पे क्या कर सकते हैं, अब याद कैसे कर सकते हैं, ठीक है। याद सात का तो हम हमेशा क्या करते हैं, सात सात याद करते हैं। वैसे भी आप मेरे साथ अब लंबे टाइम के लिए बने रहेंगे तो आप देखेंगे कि हर एक नंबर के लिए कुछ ना कुछ रिलेट करने के लिए मैंने रखा है। जैसे सात का हो गया सात सात। अब आप ये कर सकते हैं कि जो हमारा रावी है, रावी क्या है, रावी एक पुरुष है, उस पुरुष ने क्या किया था, दस जनों को अपना दास बनाया था। सुदास का आप दास उठा सकते हैं। तो रावी एक पुरुष है, पुरुष होने के साथ साथ, क्योंकि आपको साथ याद रखना है, तो रावी क्या है, एक पुरुष है। पुरुष होने के साथ साथ उसने दस जनों को क्या किया था, अपना दास बनाया था। तो आप सुदास से रिलेट कर सकते हैं, ठीक है। सुदास जो है वो भरत समुदाय के रहते हैं, इसलिए आपका जो भारत का नाम है वो भारत पड़ता है, ऐसा भी मान्यता है, ठीक है। तो आपको इतना याद रखना है किससे रिलेटेड, सातवें मंडल से रिलेटेड, कि रावी क्योंकि पुरुष, रावी क्या है, पुरुष है, साथ ही साथ वो दस जनों को क्या करते हैं, अपना दास बनाते हैं। आप ये ऐसे रिलेट कर सकते हैं। फिर आता है आपका नेक्स्ट, यहाँ पे नेक्स्ट हुआ कि सातवें मंडल के बाद आपको नाइन्थ मंडल जो है वो याद रखना है। नाइन्थ मंडल ये भी आपको Lucent में मिल जाएगा। फिर नौवें मंडल में, नौवें मंडल में आपको मिलता है सोम भगवान के बारे में, सोम देवता के बारे में, ठीक है। इसको कैसे आप रिलेट कर सकते हैं, इसको रिलेट करने के लिए ये बड़ा अच्छा है कि आप रात को नौ बजे, रात को नौ बजे के बाद, नौ बजे के बाद ही क्या कर सकते हैं, सोम रस का पान कर सकते हैं। दिन में मत करिए, बिल्कुल माहौल खराब हो जाता है, आपको भी पता है। अगर आपको सोम रस का पान करना भी है तो आप कब कर सकते हैं, आप रात को नौ बजे के बाद सोम रस का पान करिए, ठीक है। तो आप ऐसे रिलेट कर सकते हैं नौवें मंडल से, ठीक है। फिर बात आता है नेक्स्ट, नेक्स्ट हो गया आपका कि नौवें के बाद आपका दसवां जो मंडल है, टेंथ मंडल, ये याद रखना है। दसवां मंडल किससे रिलेटेड है, तो ये रिलेटेड है आपके पुरुष सूक्त से। अब पुरुष सूक्त में क्या है, सबसे पहली बात तो आपको पुरुष सूक्त याद रखना है। दूसरी बात ये कि पुरुष सूक्त किससे रिलेटेड है, तो ये रिलेटेड है वर्ण व्यवस्था से। चार वर्णों के बारे में सर्वप्रथम आपको यहीं पे मिलता है, ठीक है। रिलेट कैसे करेंगे, दस का आप क्या बना सकते हैं। अच्छा ये भी मैं बता दूं, जिसको रिलेट करने वाली चीज नहीं समझ में आ रही है या नहीं पसंद आ रही है तो आप स्किप करके आगे बढ़ जाइए, है ना। सबके लिए हर एक चीज अप्लाई नहीं होती है, आप अपने हिसाब से पढ़ाई करें, क्योंकि सिलेक्शन जब हो जाएगा तो कोई नहीं ये पूछेगा कि आपने Lucent कैसे याद किया, रिलेट किया था, ये बार बार रिवाइज करके याद हुआ था। आपका मेन मुद्दा रहेगा कि आप जितने चार ऑप्शन देखे उसमें से सही टिक करें और आपका सिलेक्शन हो। आपने कैसे तैयारी की, कैसे याद किया, कोई नहीं मैटर करता है बाद में, ठीक है। तो इसलिए याद रखिएगा कि मेन मैटर क्या होना चाहिए कि आपको ये सारी चीजें याद होनी चाहिए। कैसे याद हो रही हैं इससे फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। दसवें मंडल की बात करें, अच्छा दस का हम क्या बनाएंगे, हमेशा बस बनाएंगे। बस मतलब बस करो, या हम जो बस चलती है बसें, उनकी बात कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं किसकी, बस की। बस में आप कभी जाएंगे या कोई पुरुष जब बस में जाता है तो कभी ये ध्यान नहीं दे पाता कि वो जाति व्यवस्था या वर्ण व्यवस्था पे ध्यान दे, कौन ऊंची जाति का है, कौन नीची जाति का है, या कौन ब्राह्मण है, क्षत्रिय है। बस में चढ़ते टाइम आपको ये सब नहीं ध्यान देना होता, आप दे भी नहीं सकते हैं ना, इतने सारे लोग रहते हैं।
तो यहाँ पे आप देखेंगे कि जो जब बस में कोई पुरुष चढ़ता है तो वो वर्ण पे ध्यान नहीं दे पाता कि कौन क्षत्रिय है, कौन ब्राह्मण है, कौन वैश्य है, कौन शूद्र है। चुपचाप वो चढ़ता है और अपना काम करता है। तो याद रखना है, बस में पुरुष जो है वर्ण व्यवस्था पे ध्यान नहीं दे सकता। तो आपका जो दसवां मंडल है किससे रिलेटेड है? पुरुष सूक्त से रिलेटेड है, जिसमें वर्ण व्यवस्था के बारे में दिया हुआ है। ठीक है, ये आपको ऋग्वेद में मिल जाएगा। फिर बात आती है ऋग्वेद के बाद। ऋग्वेद के बाद आपको मिलेगा यजुर्वेद। ठीक है, यजुर्वेद, यजुर्वेद का मैंने बता दिया। अच्छा, ऋग्वेद में एक दो और चीजें मिलती हैं, उसको पहले देख लेते हैं। ऋग्वेद में और आपको क्या मिलेगा? यहाँ पे मिलेगा एक तो कि इंद्र जी के बारे में मिलेगा। इंद्र के बारे में कितने हैं? ढाई सौ सूक्त हैं। ढाई सौ सूक्त इंद्र के बारे में मिलते हैं। और अग्नि देवता के बारे में, इंद्र देवता के बारे में ढाई सौ सूक्त मिलते हैं, अग्नि देवता के बारे में दो सौ सूक्त मिलते हैं। एक आप इसको कैसे रिलेट कर सकते हैं, तो ये याद कर सकते हैं कि जो इंद्र भगवान है, इंद्र देवता है, उनको जितने भी नंबर का पेपर रहा होगा उसमें ढाई सौ नंबर मिले हैं। ठीक है, तो इंद्र देवता को ढाई सौ नंबर मिले हैं और आपके अग्नि देवता को दो सौ नंबर मिले हैं, पीछे ही चल रहे हैं बेचारे। तो इंद्र देवता को ढाई सौ नंबर मिले हैं, ठीक है, अग्नि देवता को सिर्फ दो सौ नंबर मिले हैं। इसके अलावा एक लाइन मिलती है वामन अवतार के लिए, क्योंकि वामन अवतार जो है वो ऋग्वेद में ही है वर्णित। ठीक है, वान, वामन अवतार ये आपको कहाँ मिलेगा? ऋग्वेद में ही मिलेगा। तो आप इससे कैसे बना सकते हैं कि जो हमारा ऋषि है, ऋषि क्या है, वो थोड़ा बौना टाइप का, छोटा है, बामन अवतार उसको बोलते हैं लोग क्योंकि हाइट कम है। तो हमारे ऋषि की क्या है, हमारे ऋषि की हाइट कम है, थोड़ा बामन अवतार टाइप का वो दिखता है। ठीक है, तो आप ऐसे रिलेट कर सकते हैं बामन अवतार को। इंद्र देवता को ढाई सौ नंबर मिले हैं। टोटल अगर बात करें तो टोटल कितने का था? दस, दस सौ अट्ठाईस। ठीक है, दस सौ अट्ठाईस टोटल है ना ऋग्वेद में सूक्त। दस सौ अट्ठाईस में से ढाई सौ नंबर इंद्र भगवान को मिले हैं, इंद्र देवता को मिले हैं, दो सौ नंबर मिले हैं अग्नि देवता को। ठीक है, आप ऐसे रिलेट कर सकते हैं। फिर हम बात कर रहे थे नेक्स्ट कि हमें किसकी बात करनी थी यहाँ पे, यजुर्वेद की। यजुर्वेद की, यजुर्वेद के बारे में पहला फैक्ट तो आपको यही मिलता है कि इसके मतलब पाठ करने वाले को क्या कहते हैं। तो अभी हम देख ही चुके हैं पाठ करने वाला क्या कहलाता है, अध्वर्यु कहलाता है। ठीक है, अध्वर्यु। और यहाँ पे रा ये ध्यान देना है और ये वाला रा ध्यान देना है, इससे आप रिलेट करेंगे। दूसरा इसमें क्या फैक्ट मिलता है कि आपका जो यजुर्वेद है वो इकलौता है जो गद्य और पद्य दोनों में लिखा होता है। ठीक है, तो यजुर्वेद, अच्छा यजुर्वेद है किससे संबंधित, तो ये मंत्र से संबंधित है। उसके अलावा बलि देने टाइम, बलि देते टाइम जो आपके नियम होते हैं उनसे संबंधित है। तो ये सारी चीजें यजुर्वेद से संबंधित है। अब आप ये सोचिए, मतलब इमेजिन थोड़ा सा करिएगा, हमारे यहाँ जब पंडित जी पूजा करवाते हैं तो हमेशा क्या करते हैं, पहले वो एक मंत्र उच्चारण करते हैं, कोई भी उन्होंने मंत्र पढ़ा उसके बाद बोलते हैं अब यजमान क्या करिए, आप थोड़ा सा फूल चढ़ाइए या फल चढ़ाइए। ठीक है, तो आप देखेंगे कि पहले वो क्या करेंगे, कोई मंत्र पढ़ेंगे, उसके बाद नॉर्मल वो क्या बोलते हैं कि फूल चढ़ाइए, फल चढ़ाइए। तो आपको समझ में आ रहा है ना कि एक गद्य में बोलते हैं, एक पद्य में बोलते हैं, है ना। पहले एक पूरी लाइन बोलेंगे, गाकर सुनाएंगे, फिर उसी चीज को वो नॉर्मल बोलेंगे कि आप फूल चढ़ाइए या फल चढ़ाइए। तो इसीलिए आपका जो यजुर्वेद है, मंत्र में हमेशा ऐसा होगा कि एक बार आप मंत्र बोलेंगे, उसके बाद उसको थोड़ा एक्सप्लेन करके बताएंगे, आप ऐसे इमेजिन कर सकते हैं। इसीलिए हमारा यजुर्वेद जो है वो गद्य और पद्य दोनों में है। मतलब ऐसा नहीं है कि मैं बिल्कुल सही बता रही हूँ, मैं रिलेट करने के लिए बता रही हूँ कि आपको आपको पंडित जी इमेजिन करना है, पंडित जी एक मंत्र बोलेंगे, मंत्र बोलने के साथ साथ फिर लास्ट में क्या बोलेंगे कि अब ये चढ़ाइए या पुष्प चढ़ाइए, तो वो क्या हो जाएगा, गद्य और पद्य दोनों में हो जाएगा। इसलिए सिर्फ यजुर्वेद आपको किसमें मिलेगा, गद्य और पद्य दोनों में मिलेगा, ठीक है। फिर यजुर्वेद के बाद आप जब नेक्स्ट देखते हैं तो क्या आता है आपका सामवेद। आपको सामवेद मिलता है, ठीक है। सामवेद की सबसे मेन चीज तो आपको यही याद रखनी है कि ये क्या है, संगीत से रिलेटेड है। भारत भारत के संगीत का जनक माना जाता है, तो ये संगीत से रिलेटेड हो गया, ठीक है। साम संगीत, उसके अलावा इसका जो पाठ करने वाला होता है, पाठ करने वाला मैंने बता ही दिया, उसको बोलते हैं उद्गाता। अब उद्गाता ही नाम याद रखिएगा। इसके अलावा अगर आप ऑप्शन उद्रात्र भी देखेंगे तो भी आपको समझ में आ जाएगा कि ये सामवेद से ही रिलेटेड है। यहाँ पे गाता वर्ड देखेंगे तो ये सामवेद से रिलेटेड होगा। तो साम संगीत, साम उद्गाता, ठीक है। इसके अलावा सामवेद में मतलब ज्यादातर क्या है कि मंत्रों को कैसे गा, गाया जाता है, ये सारी चीजें आपकी सामवेद में मिलेंगी। इससे ज्यादा रिलेटेड चीजें Lucent में लिखी है नहीं। फिर आता है आपका अथर्ववेद। अथर्व के बारे में आता है अथर्ववेद। अब अथर्ववेद के बारे में हमें क्या-क्या याद रखना है। सबसे पहली बात तो ये कि जितनी भी अलग चीजें हैं, जैसे अथर्ववेद में मिलता क्या-क्या है, तो आप देखेंगे कि इसमें कृषि के बारे में भी मिलेगा, ठीक है, इसमें जादू टोना भी मिलेगा, जादू टोना हो गया, वशीकरण हो गया, ठीक है, उसके अलावा वनस्पति के बारे में हो गया, वनस्पति कहिए या औषधि कहिए, औषधि, औषधि मतलब आयुर्वेद से रिलेटेड चीजें हो गई, उससे रिलेटेड हो गया, राजकर्म से रिलेटेड हो गया। तो एक बात आपको याद रखनी है कि जब हम सामवेद की बात करें, यजुर्वेद की बात करें, ऋग्वेद की बात करें, इसमें थोड़ा धर्म से रिलेटेड ज्यादा चीजें मिलेंगी आपको। देवी देवताओं की स्तुति मिलेगी ऋग्वेद में, उसके बाद मंत्र और उसकी बलि वगैरह से रिलेटेड नियम मिलेंगे यजुर्वेद में, सामवेद में उन्हीं को गाने का तरीका मिलेगा। अथर्व जो है हमारा, वो अथर्व बिल्कुल अलग है। जो भी ऐसा टॉपिक आपको लगे कि उनसे रिलेटेड नहीं होगा, कि ऋग्वेद में नहीं होगा, शायद यजुर्वेद में भी नहीं हो, जैसे आपका जादू टोना, कृषि, वशीकरण, वनस्पति, ये सब रिलेटेड, यहाँ पे विवाह हो गया, प्रेम हो गया, तो आपको जैसे ही लगे कि कोई ऐसा टॉपिक है जो कि वेदों से संबंधित तो नहीं दिख रहा है, तो वो सब आपके अथर्ववेद में जाएगा, ठीक है।
यहाँ मतलब ये जो जितने टॉपिक आपको Lucent में दिए हुए हैं, इससे और भी बहुत सारे टॉपिक हैं। बस आपको ये याद रखना है कि जो सबसे अलग टॉपिक हैं वो कहाँ पे हैं, सारे के सारे अथर्ववेद में है, ठीक है। कृषि एग्रीकल्चर से रिलेटेड हो गया, तो अगर कहीं पे आता है कि सबसे पहले एग्रीकल्चर के बारे में कहाँ हमें मिलता है, तो हमें अथर्ववेद में मिलता है। इसके अलावा अगर बात करें औषधि के बारे में, यहाँ पे औषधि के बारे में मतलब वनस्पति के बारे में या औषधि के बारे में, आयुर्वेद के बारे में कहाँ मिलता है, तो वो भी हमें कहाँ मिलेगा, अथर्ववेद में मिलेगा। तो यहाँ पे जैसे ही आप उसकी थोड़ी बहुत डिटेलिंग देखेंगे, उसके बाद अगर कोई ऐसा क्वेश्चन आता है जादू टोना कहाँ मिलता है, वशीकरण के बारे में कहाँ मिलता है, तंत्र मंत्र की विद्याएं कहाँ मिलेंगी, तो सब आप किसमें जाएंगे, अथर्ववेद को टिक करेंगे, ठीक है। इसके बाद अथर्ववेद में एक और चीज आपको मिलेगी कि यहाँ पे सभा और समिति, सभा और समिति, इन दोनों को क्या बताया गया, सभा और समिति को, इन दोनों को बताया गया प्रजापति की दो पुत्रियां, प्रजापति की पुत्रियां। और आप देखेंगे कि अभी 2024 mppsc 2024 में क्वेश्चन आया हुआ था, है ना, mppsc 2024 में क्वेश्चन आया हुआ था कि सर्वप्रथम सभा और समिति को अलग-अलग संस्था कहाँ पे बताया गया है, और आपका ऑप्शन था अथर्ववेद, सही ऑप्शन। तो ये याद रखिएगा कि आपको छोटी-छोटी चीजें जो कि Lucent में दी हुई हैं वो काम आ जाती हैं कभी-कभी। आपको डायरेक्टली अगर नहीं पता कि कहाँ पे दिया हो सकता है, तो आपको फिर ये लाइन याद आएगी कि सभा और समिति दो पुत्रियां बताई गई हैं प्रजापति की, ठीक है। तो ये भी यहाँ पे एक फैक्ट याद रखिएगा क्योंकि पीएससी में पूछा भी जा चुका है तो इंपॉर्टेंट है बिल्कुल, ठीक है। उसके बाद क्या आता है, ये तो हो गया, उसके बाद पुराण चालू होते हैं। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें एक और चीज देख लेनी है। जैसे कि आपका ये हो गया यहाँ पे ऋग्वेद, ठीक है, ऋग्वेद से संबंधित यजुर्वेद, फिर सामवेद और अथर्ववेद। यहाँ पे जिन्होंने नई Lucent ली होगी तो Lucent में थोड़ा ब्राह्मण ग्रंथों के बारे में भी दिया हुआ है, ठीक है, वेदांग वगैरह भी दिए हुए हैं अच्छे से। और कुछ जो Lucent पुरानी होगी जिन लोगों के पास, उसमें ब्राह्मण ग्रंथ वगैरह नहीं दिए हुए हैं, तो हम ब्राह्मण ग्रंथ भी यहाँ पे पढ़ते हुए चलते हैं, ठीक है, ब्राह्मण ग्रंथ भी पढ़ते हुए चलते हैं कि कम से कम आपको नाम तो पता ही हो। ऋग्वेद के ब्राह्मण ग्रंथ जो आपको पढ़ने हैं वो है, एक तो है ऐतरेय और एक है आपका कौशितकी, कौशितकी, ठीक है। यजुर्वेद से संबंधित है तो यजुर्वेद से संबंधित हो गया आपका, याद रखिएगा यजुर्वेद में आपको दो पार्टीशन मिलेंगे। यजुर्वेद में एक है आपका कृष्ण यजुर्वेद दो भागों में ये डिवाइड है। तो एक है आपका कृष्ण यजुर्वेद, एक है आपका शुक्ल यजुर्वेद। तो सबसे पहले तो यही याद रखिएगा कि पहले आपका जो यजुर्वेद है, ये जो यजु है, आप नाम याद करने के लिए यजु भी कर सकते हैं। जो हमारा यजु है वो दो भागों में डिवाइडेड है, एक कृष्ण यजुर्वेद, एक आपका शुक्ल यजुर्वेद। और कृष्ण यजुर्वेद की बात करें, फिर हम बात किसकी करेंगे यहाँ पे कि कृष्ण यजुर्वेद का जो आपका ब्राह्मण ग्रंथ है वो कौन सा है, वो है आपका तैत्तिरीय। ठीक है, ये है आपका तैत्तिरीय। और अगर हम बात करें शुक्ल यजुर्वेद की तो ये है आपका ब्राह्मण शतपथ ब्राह्मण, शतपथ ब्राह्मण। आपको एक लाइन भी लिखी हुई मिलेगी कि शतपथ ब्राह्मण जो है वो सबसे पुराना ब्राह्मण है, है ना। ब्राह्मण ग्रंथों में सबसे पुराना जो है वो आपका शतपथ ब्राह्मण है। ये लाइन आपको Lucent में मिलेगी, उसको भी देखेंगे अभी। फिर आपका आता है नेक्स्ट यहाँ पे सामवेद। सामवेद में आपको मिलेगा जैसे यहाँ पे पंचविश, ठीक है, पंचविश ब्राह्मण ग्रंथ हो गया, एक षडविश मिलेगा, तो ये इससे रिलेटेड मिलेंगे आपके किससे, सामवेद से रिलेटेड। अथर्ववेद में आपको सिर्फ एक ब्राह्मण ग्रंथ मिलेगा, वो है गोपथ ब्राह्मण, ठीक है, गोपथ ब्राह्मण। इसको ये हटा ही देते हैं। अब मेन मुद्दा क्या आता है कि इसको याद कैसे करेंगे, ठीक है, हमें लिखा तो हुआ है, Lucent में भी लिखा है, याद कैसे करेंगे। तो हमने आपको शुरू में ही बताया है कि यहाँ पे जो आपका ये है ऋग्वेद है, ऋग्वेद को क्या बनाना है, ऋषि बनाना है। ऋषि के दो दोस्त हैं, एक है आपका ऐतरेय, एक है आपका कौशितकी, ठीक है। तो ये कौशिक भी बोल सकते हैं। तो ऋषि के दो फ्रेंड है, एक है कौशिक, एक है ऐतरेय, ठीक है। ऐतरेय और कौशिक दो फ्रेंड है किसके, ऋषि के। ऋषि को कुछ कुछ होता है, याद है, तीन बार हम क्या कर रहे हैं, विश्वास के साथ गायत्री मंत्र का जाप कर रहे हैं। तो ऐसे आप रिलेट करते चलिएगा कि हमने क्या रिलेट किया है। यजुर्वेद की बात करें तो यजुर्वेद में एक तो आते हैं आपके कृष्ण यजुर्वेद, एक है शुक्ल यजुर्वेद। तो कृष्ण जी, कृष्ण जी को याद करना है किसे, तैत्तिरीय। तैत्तिरीय हिंदी में आप कर सकते हैं तैतीस, तैतीस बोलते हैं ना, थर्टी थ्री को तैतीस बोलते हैं हिंदी में, तो आप उससे रिलेट कर सकते हैं कि कृष्ण जी की तैतीस तैतीस क्या थी, गोपियां हुआ करती थी, सखियां हुआ करती थी। तो यहाँ पे आप कृष्ण जी को रिलेट करेंगे किससे, तैतीस गोपियों से, तो आपका याद, याद हो जाएगा कृष्ण यजुर्वेद जो है वो तैत्तिरीय ब्राह्मण से रिलेटेड है। शुक्ल, शुक्ल का आप कर सकते हैं शुक्ला जी से। जैसे बहुत सारे अपने दोस्त भी होते हैं, स्पेशली लड़के जो हैं सरनेम से ही बुलाते हैं कि वो शुक्ला जी ऐसे। तो शुक्ला जो है, शुक्ला जी जो है वो शतपथ, शतपथ मतलब आप ऐसा मान कर, मान के कर सकते हैं कि सौ पथ जो है वो ट्रेवल करके जाते हैं पूजा करने के लिए। शतपथ है ना, सौ और पथ जाते हैं, शतपथ मतलब अगर उसको हम अलग-अलग करेंगे तो सौ पथ हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारे जो शुक्ला जी हैं वो बहुत लंबा सौ पथ ट्रेवल करके जाते हैं पूजा पाठ करने के लिए, आप ऐसे रिलेट कर सकते हैं। शुक्ला जी पथ ट्रेवल कर रहे हैं, कृष्ण जी की क्या है, तैतीस गोपियां हैं, तो शतपथ रिलेटेड हो गया शुक्ला जी से।
और आपके कृष्ण हो गए तैत्तिरीय से, ठीक है। सामवेद में आपको मिलेगा पंचविश, षडविश। तो जब आप सामवेद मतलब आपका क्या हुआ, संगीत। जब आप संगीत की बात करते हैं तो आप सात स्वरों की बात करते हैं, है ना, सारे गामा पादा निशा ये आप गा रहे होते हैं। तो जब आप संगीत की बात करेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा, सात आएगा, सात नंबर आएगा ना संगीत में। तो हम सात की जगह क्या कर रहे हैं, हम यहाँ पे जितने भी नंबर हैं, पंचविश मतलब पांच मान लीजिए स्वर हो गए, षडविश मतलब मान लीजिए छह स्वर हो गए, तो जो भी हमारे नंबर हैं, नंबर किससे रिलेटेड होगा, आपके सामवेद से, क्योंकि सामवेद में है संगीत और वहां पे हम सात स्वरों की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे सामवेद में सात स्वर, उसके अलावा जितने पांच स्वर भी हैं, छह स्वर भी हैं, सब किस में आएंगे, सामवेद में ही आएंगे। इसलिए आपका पंचविश हो गया, षडविश हो गया, सब किससे रिलेटेड है, सामवेद से। फिर आता है अथर्ववेद। अथर्ववेद का क्या करना है आपको, गोपथ। गोपथ का आपको भी पता है, थोड़ा गाय से रिलेटेड समझ में आ रहा है, है ना। गोपथ का पथ हटा दीजिए, गो से करिए, तो गो का आप गाय भी कर सकते हैं। अथर्व जो है वो गाय को बहुत मानता है, तो हमें अथर्व का क्या उठाना है, सिर्फ अथर्ववेद का अथर्व उठाना है। अथर्व किसको मानता है, गाय को मानता है। तो अब ऐसे आप रिलेट कर सकते हैं। ऋषि के दो दोस्त हैं, कौशिक और ऐतरेय। उसके अलावा यजुर्वेद की बात करें तो कृष्णा जी की तैतीस क्या है, गोपियां हैं, और शुक्ला जी सौ पथ क्या करके जाते हैं, ट्रेवल करके जाते हैं पूजा करने। अगर सामवेद की बात करें, संगीत की बात करें तो पंचविश हो गया, षडविश हो गया, पांच छह जितने भी हैं हम स्वर लगा रहे हैं। अथर्ववेद की बात करें तो अथर्व जो है उसको गाय पसंद है बहुत ज्यादा, तो गोपथ उससे रिलेटेड हो गया, ठीक है। अब यहीं पे हम बात करें, जैसे ये आपका, यहीं पे हम बात करें किसकी, अब यहीं पे बात करते हैं हम यहाँ पे कि आपका उपवेद जो है, उपवेद उससे रिलेटेड ऋग्वेद का जो उपवेद है वो कौन सा है, ये है आयुर्वेद, ठीक है। यजुर्वेद का जो है, यजुर्वेद का है आपके यहाँ पे धनुर्वेद, ठीक है। फिर सामवेद की बात करें तो सामवेद का हो गया गंधर्ववेद, और जो आपका अथर्ववेद है, अथर्ववेद का हो गया आपका शिल्पवेद, ठीक है। इसको कैसे याद कर सकते हैं, देखिए ऋषि को क्या है, दो फ्रेंड हमने याद कर लिया, ऐतरेय और कौशिक। यहाँ पे ऋषि को आयुर्वेद से बहुत लगाव है, मतलब आयुर्वेद की वो क्या करना चाहता है, शिक्षा प्राप्त करना चाहता है। कौन, ऋषि। ऋषि को आयुर्वेद पसंद है। उसके अलावा बात करें किसकी, यजु की। यजु को धनुर्विद्या बहुत पसंद है या धनुष चलाना बहुत पसंद है, तो हमारा जो यजु है वो धनुष बहुत अच्छी चलाता है। जो हमारा साम है, साम किससे रिलेटेड हो गया, संगीत से। और जब हम संगीत की बात करते हैं तो आप कहीं भी गंधर्व पढ़ेंगे तो गंधर्व किससे रिलेटेड मिलेगा आपको, संगीत से रिलेटेड मिलेगा। तो ये हो गया आपका गंधर्व वेद। और जो हमारा अथर्व है, अथर्व को शिल्पकारी बहुत पसंद है, तो इसलिए अथर्व जो क्या है वो हमेशा शिल्प वेद से रिलेटेड होगा, ठीक है। हमारा जो ऋषि है, ऋषि को आयुर्वेद पढ़ना है, जो हमारा यजु है, यजु धनुष बहुत अच्छा चलाता है। जो हमारा सामवेद है, सामवेद मतलब संगीत, संगीत हमेशा रिलेटेड होता है गंधर्व से, ठीक है। तो गंधर्व हो गया, ये साम और गंधर्व दोनों अच्छे दोस्त हैं, आप ऐसे भी रिलेट कर सकते हैं। और उसके अलावा हो गया आपका अथर्व, अथर्व को शिल्पकारी बहुत पसंद है, तो ये हो गया आपका शिल्पवेद। तो ये हो गया आपके क्या, उपवेद। यहाँ पे हो गया ये आपका ब्राह्मण ग्रंथ, ये हो गया आपका उपवेद, ठीक है। उपनिषद हम अलग से पढ़ेंगे क्योंकि उपनिषद Lucent में ज्यादा दिया नहीं हुआ है, इसलिए हम पढ़ेंगे नहीं उसको। इसके बाद क्या आता है, इसके बाद आपका आता है यहाँ पे ये हो गया उपवेद हो गया। और इसके बाद आपको मिलेगा एक पॉइंट ये कि जो आपका शतपथ ब्राह्मण है, शतपथ ब्राह्मण, वहां पे क्या दिया हुआ, वहां पे दिया हुआ है कि जो स्त्री है वो क्या कहलाती है, अर्धांगिनी होती है, ठीक है। अर्धांगिनी आधा अंग माना जाता है पुरुष का। तो आप देख रहे हैं कि स्त्रियों के लिए बहुत अच्छा वर्ड यूज किया गया है अर्धांगिनी। लेकिन वहीं पे आपको मिलेगा कि जो आपकी मैत्रायणी संहिता है, ठीक है, ये जो आपकी मैत्रायणी संहिता है, इसमें क्या बोला गया है, इसमें स्त्री को, स्त्री की तुलना की गई है जुए और शराब से, ठीक है। मतलब यहाँ पे काफी बुरी स्थिति बताई गई है। अथर्ववेद में भी आपको एक लाइन मिलेगी कि अथर्ववेद में, अथर्ववेद में जो पुत्री है या बालिका है, तो पुत्री का जो जन्म है वो अच्छा नहीं माना जाता था। तो ठीक है, जन्म यहाँ पे अच्छा नहीं माना जाता था। तो आप जब पढ़ेंगे इतिहास तो आप एक चीज देखेंगे कि जब हम शुरुआती दौर की बात करते हैं, शुरुआती दौर मतलब जब ऋग्वेद था, तो ऋग्वेद में महिलाओं की स्थिति अच्छी थी। जैसे ही जैसे आपका उत्तर वैदिक आता है, जहां पे आपके अन्य बहुत सारे ग्रंथ लिखे गए हैं, वहां पे धीरे धीरे महिलाओं की स्थिति क्या हुई है, खराब हुई है। इसीलिए आप देखेंगे शतपथ ब्राह्मण जो कि सबसे पुराना है, वहां महिलाओं की स्थिति अच्छी दिख रही है। लेकिन जैसे ही जैसे हम उत्तर वैदिक काल में आते हैं, जहां पे हमें अथर्ववेद मिलेगा, उसके अलावा अन्य बहुत सारी संहिताएं मिलेगी, ग्रंथ मिलेंगे, वहां सब जगह स्त्रियों की स्थिति बुरी है। तो यहाँ पे मैत्रायणी है, मतलब एक मैत्रायणी नाम की स्त्री है जो खुद दूसरे स्त्री को क्या बोल रही है कि उनकी तुलना कर रही है जुए और शराब से। तो यहाँ पे आप इससे तुलना कर सकते हैं कि जो हमारी मैत्रायणी नाम की महिला है वो खुद स्त्रियों को जुए और शराब से क्या तुलना करवा रही है। अथर्व जो है, अथर्व को पुत्रियों का जन्म नहीं पसंद था, मतलब अथर्व नहीं चाहता था कि उसके यहाँ कभी पुत्री का जन्म हो, अच्छा नहीं मानता था वो, ठीक है। आप ऐसे रिलेट कर सकते हैं। शतपथ याद रखिएगा, शतपथ क्योंकि सबसे पुराना ग्रंथ था इसलिए ब्राह्मण ग्रंथ था, इसलिए वहां पे अर्धांगिनी वर्ड मिलता है किसके लिए, स्त्रियों के लिए, ठीक है, ये याद रखिएगा। ये शुक्ला जी जो है अपनी पत्नी को अर्धांगिनी मानते हैं, बहुत मानते हैं हमारे शुक्ला जी। शुक्ला जी हो गया शतपथ ब्राह्मण से रिलेटेड, तो वो क्या करते हैं, बहुत ज्यादा अपनी पत्नी को मानते हैं, अर्धांगिनी मानते हैं, ठीक है, ये चीज आपको मिल जाएगी। फिर उसके बाद आपको क्या मिलेगा, इसके बाद आपको यहाँ पे एक चीज मिलेगी वो मिलेगी वेदांग। ठीक है, ये सारी चीजें आपको Lucent में लाइन बाय लाइन मिलेगी और मैं सीधे वही लाइन बाय लाइन आपको पढ़ा रही हूँ। वेदांग मिलेगी, ठीक है, वेदांग कैसे याद करेंगे? तो सबसे पहले आप वेदांग को अलग-अलग पार्ट में डिवाइड कर लीजिए। जैसे एक है आपका शिक्षा, ठीक है, एक है आपका शिक्षा। तो हमें शिक्षा किसकी लेनी है? तो हमें शिक्षा लेनी है ज्योतिष की। तो शिक्षा के साथ आप ज्योतिष याद कर लीजिए, ठीक है। तो हमें शिक्षा किसकी लेनी है? ज्योतिष की लेनी है। जब हम शिक्षा लेने जाएंगे तो उसमें हमें व्याकरण पढ़ना पड़ेगा, तो ये हो गया आपका व्याकरण, ठीक है। तो हमें शिक्षा में व्याकरण तो पढ़ना ही पड़ेगा, और व्याकरण में स्पेसिफिक क्या पढ़ना पड़ेगा? तो व्याकरण में हमें पढ़ना पड़ेगा छंद के बारे में। तो हमें शिक्षा लेनी है, शिक्षा किसकी लेनी है? ज्योतिष की। उसके बाद शिक्षा में हमें व्याकरण भी पढ़ना पड़ेगा, व्याकरण में स्पेसिफिक क्या पढ़ना पड़ेगा? तो छंद पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद आता है आपका एक यहाँ पे कल्प, और छठवां आता है निरुक्त। तो याद रखिएगा यहाँ पे जो लास्ट दो हैं कल्प और निरुक्त, निरुक्त ये थोड़ा अलग है। शिक्षा हमें ज्योतिष की प्राप्त करनी है, व्याकरण में हम छंद पढ़ेंगे, और कल्प और निरुक्त ये थोड़ा सा अलग हो जाते हैं, तो इनको आप थोड़ा एक दो बार जैसे रिवाइज करेंगे तो ये आ जाएगा साथ में, है ना। मैं ऐसा कुछ रिलेट नहीं करवा रही हूँ जिससे और कठिन हो जाए याद करना, तो सिंपल सिंपल बता रही हूँ। शिक्षा ज्योतिष की लेनी है, व्याकरण में हम छंद पढ़ने वाले हैं, कल्प के साथ आपका निरुक्त। ये हो गए आपके वेदांग। फिर हमारे आगे जब हम जाएंगे तो वहां पे आपको मिलेगा पुराणों के बारे में, ठीक है, पुराणों के बारे में मिलेगा। पुराणों में क्या मिलेगा कि यहाँ पे टोटल कितने हैं, अठारह पुराण हैं, और लिखा किसने है, ये पुराण लिखा किसने है, तो आपको दो नाम मिलेंगे, एक मिलेगा आपको उग्रश्रवा और एक मिलेगा आपको लोमहर्ष, ठीक है। तो इनको कैसे याद करेंगे? जब हम पुराणों की बात करते हैं तो याद रखिएगा पुराण लिखते टाइम, पुराण लिखते टाइम हमें, जब हम पुराण लिख रहे थे, है ना, या पुराण हम पढ़ रहे थे, पुराण जब हम लिख रहे थे तो हमें क्या था, हमें बहुत ज्यादा उग्र भी, मतलब उग्र के साथ बहुत ज्यादा एंगर आ रहा था, तो हम बहुत ज्यादा उग्र भी थे और साथ ही साथ हम बहुत ज्यादा हर्ष में भी थे। तो याद रखिएगा दोनों चीजें आनी चाहिए। हम बहुत ज्यादा उग्र स्वभाव के भी थे लेकिन हम बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा हर्ष भी फील कर रहे थे। तो एक हो गया उग्र श्रवा और लोमहर्ष, ये आपके हो गए पुराण लिखने वाले, ठीक है। फिर बात आती है कि इसमें जो आपका मत्स्य पुराण है, एक पॉइंट आपको मिलेगा कि इसमें जो आपका मत्स्य पुराण है वो सबसे क्या है, प्राचीन है, ठीक है। ब्राह्मण ग्रंथ में बात करें तो सबसे प्राचीन शतपथ ब्राह्मण, पुराण में बात करें तो सबसे प्राचीन हो गया आपका मत्स्य पुराण। अब आप इमेजिन करिए, जब हम पूरी पृथ्वी की बात करते हैं तो हमें ये पता है कि सबसे पहला जो जीव है वो कहाँ पैदा हुआ था, वो हुआ था पानी में, ठीक है। पानी इमेजिन करेंगे तो आज के टाइम पे हम ये इमेजिन करेंगे कि पानी में अगर कोई पहला जीव उत्पन्न हुआ होगा या पहला आपका जीव जो है आया होगा पृथ्वी पे, तो शायद मछली रही होगी, है ना। तो उससे आप इमेजिन कर सकते हैं कि मछली हमारी सबसे प्राचीन है।
क्योंकि मतलब मछली का जो जीवन है, ये ऐसा आप मान सकते हैं कि जो आपका सबसे पुराना जीव है वो क्या है, मछली है। इसलिए हमारा जो मत्स्य पुराण है वो सबसे प्राचीन है। एक चीज और आपको यहाँ पे मिलेगी कि जो आपका ये मत्स्य पुराण है वो सातवाहन वंश से रिलेटेड है, सातवाहन वंश से रिलेटेड है। अब इसको कैसे रिलेट करेंगे? आपको पता है सातवाहन जब आप डिटेल में पढ़ते हैं तो आपको पता चलता है कि सातवाहन कहाँ थे, साउथ इंडिया वाले पोर्शन में थे। साउथ इंडिया वाले पोर्शन में थे मतलब इनको समुद्र के बारे में पता था। जब समुद्र के बारे में पता था तभी तो इनको मत्स्य के बारे में या मछलियों के बारे में पता रहा होगा। तो मछलियों के बारे में किसे पता रहा होगा? मौर्य आपको पता है ऊपर थे, ठीक है। गुप्तों की बात करें, गुप्त भी आपको पता है नॉर्थ इंडिया में ही थे। तो फिर हमारा अगर चार ऑप्शन आता है तो आपको पता चल जाएगा कि साउथ इंडिया में था सातवाहन। सातवाहन को ही मछलियों के बारे में पता रहा होगा क्योंकि वो साउथ में था, समुद्र के बारे में उसे पता था, ठीक है। फिर यहाँ पे एक बात आती है कि जो आपका वायु पुराण है, वायु पुराण वो किससे रिलेटेड है? तो वायु पुराण किससे रिलेटेड है? तो ये रिलेटेड हो गया आपका गुप्त वंश से रिलेटेड, गुप्त वंश, ठीक है। ये चीज भी आपको Lucent में मिल जाएगी। और एक आपको मिलेगा विष्णु पुराण, ठीक है, एक मिलेगा आपको विष्णु पुराण। तो विष्णु पुराण किससे रिलेटेड हो गया? विष्णु पुराण रिलेटेड हो गया आपका मौर्य वंश से रिलेटेड, ठीक है। मतलब ये है कि किस पुराण में किस वंश की जानकारी मिलती है, ऐसे आपको ध्यान रखना है। मत्स्य, क्योंकि मछली की जानकारी हमें सातवाहन वंश से रिलेटेड हो जाएगा ये। वायु, वायु आप देखते हैं जब वायु लग रही होती है तो हमारे फेस में या हमारे बॉडी में फील हो रही होती है, लेकिन हमें पता नहीं चलता कि कहाँ है कहाँ नहीं है। तो बहुत गुप्त रूप से क्या हो रही होती है, बह रही होती है वायु, ठीक है। आप ऐसे रिलेट कर सकते हैं कि जो वायु है बहुत गुप्त रूप से बह रही होती है, हमें पता नहीं चलता है। विष्णु जी की पूजा कौन कर रहा था? तो आपके मौर्य साम्राज्य वाले जो थे वो विष्णु जी की पूजा कर रहे थे। तो विष्णु पुराण जो है किससे रिलेटेड हो जाएगा? मौर्य वंश से रिलेटेड हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें आप देखेंगे Lucent में लाइन बाय लाइन जो भी चीजें थी मैं वो सब बताते हुए चल रही हूँ, ठीक है, कि आपको पुराण मिले, आपको वेदांग मिले, अगर उपवेद नहीं है तो मैंने वो भी बता दिए आपको, ठीक है। तो जितनी चीजें हैं वो हम सब कवर करते हुए चलेंगे। आपको मैं हर एक चीज कहीं ट्रिक के माध्यम से या रिवाइज करके बार-बार इतनी बार बताऊंगी कि सब याद हो जाएगा। शुरू से याद करते हैं कि हमने क्या पढ़ा, ऋषि के बारे में पढ़ा, ऋषि के दो फ्रेंड है ऐतरेय कौशितकी। उसके अलावा यजुर्वेद की बात करें तो शुक्ल यजुर्वेद, कृष्ण यजुर्वेद, कृष्ण जी की 33 गोपियां हैं, शुक्ला जी जो हैं वो शतपथ सौ पथ जो है वो कवर करके जाते हैं। षडविश पंचविश जो छह सात नंबर हैं, पांच नंबर है, सब किससे रिलेटेड है आपके संगीत से। गाय की बात करेंगे तो अथर्ववेद याद आएगा। तो आप ऐसे क्या करेंगे, रिवाइज करेंगे। नेक्स्ट जब हम वीडियो देखेंगे तो उसमें हम क्या करेंगे, पुराना जितना भी पढ़ा है उसका मैं रिवीजन करवा दूंगी, जिससे अभी जितनी हमने चीजें पढ़ी हैं वो आप रिवाइज भी करते चले साथ साथ में, जैसे बहुत लंबे टाइम तक आपको सारी चीजें याद रहे। I hope आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। कोई भी डाउट है आप कमेंट या कॉल मैसेज करके पूछ सकते हैं। लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।